नमस्कार दोस्तों, मैं अमरनाथ कुमार। भारत कभी सोने की चिड़िया थी, इस बात की पुष्टि इतिहास से मिलता है। आज Goa Liberation Day है। आज ही के दिन 19 दिसंबर 1961 को गोवा भारत का हिस्सा बना था। इससे पहले गोवा पे पुर्तगालियों का शासन था। आप सोच सकते हैं कि आज़ादी मिली, मिली भारत को उन्नीस में, फिर भी भारत से सटा हुआ हिस्सा, भारत से जुड़ा हुआ टुकड़ा गोवा, उसके ऊपर पुर्तगालियों का शासन था। 1505 ईस्वी में वास्को डिगामा गोवा आया था और वास्को में आया और फिर धीरे धीरे गोवा को अपने कब्जे में ले लिया। तब से गोवा एक गुलाम के रूप में पुर्तगाल के अधीन था और गोवा वाले उनके अत्याचारों को सह रहे थे। उसके बाद, उससे पहले मुगल आ गए थे भारत के ऊपर, मुगलों का शासन हो चुका था। तो आप सोच सकते हैं कि भारत सोने की चिड़िया थी, इसीलिए इसमें हजारों साल से लोग आते रहे हैं। हजारों साल से बहुत सारे लोग माइग्रेट किए भारत में। क्यों किए? क्योंकि ये सोने की चिड़िया थी। यहां सब कुछ है, भौगोलिक रूप से, प्राकृतिक रूप से, मौसम, खनिज संपदा और पेड़ पौधे, फल, मिट्टी, उर्वरक, क्या नहीं है भारत में, जिसके कारण लोगों को ध्यान भारत की तरफ आया और भारत को लूटते रहे। सबसे पहले यूरेशिया से कुछ लोग आए माइग्रेट करके, जो भारत के हो गए, भारत के नागरिक हैं और भारत में रह रहे हैं। वो यहाँ आए, इंडिया में आए, उनको अच्छा लगा तो इंडिया में ही बस गए और इंडिया की मिट्टी में ही रह गए, यहीं पर बसे हुए, यहीं रह रहे। यूरेशिया वाले आके भारत में अपना उन्होंने संस्कृत का प्रचार प्रसार किया, धर्म ग्रंथों की रचना की, सब कुछ की। ये तो पूरा इतिहास में है ही। बौद्धिस्ट काल में, बौद्ध काल में भारत बहुत आगे बढ़ रहा था और साढ़े सात सौ ईस्वी तक तो बहुत बढ़िया था। पूरे दुनिया में इसका नाम था। पूरे वर्ल्ड के लोग भारत में आकर भारत के यूनिवर्सिटी में, तक्षशिला, नालंदा यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए आते थे और फिर वापस अपने देश में जाते थे। चाइना, जापान, यूरोप के कई हिस्सों से लोग यहाँ आकर पढ़ने के लिए आते थे। सोच सकते हैं कहाँ से कैसे लोग आते थे।
और भारत से शिक्षा ग्रहण करके जाते थे। और जब जाके वहाँ बताया उन्होंने कि भारत भी एक देश है जो इतना फल फूल रहा है, तो आक्रमणकारियों की नज़र पड़ी भारत पे और वो आक्रमण किए, जिसमें vasco भी आया और अंग्रेज भी आए और भारत पे शासन किया। हम सब मानव के रूप में एकजुट होके भारत को आगे, आगे बढ़ाने के लिए आज़ादी की लड़ाई लड़े और भारत को आज़ाद कराया। उसके बाद भी गोवा पुर्तगालियों के चंगुल में था। हमारे स्वतंत्रता सेनानी कई बार कोशिश किए, लेकिन आज़ादी के बाद कोशिश, अगर एक देश दूसरे देश की आज़ादी के लिए लड़ेगा तो ठीक नहीं होगा। जब तक उस देश की जनता नहीं जागेगी, दूसरा देश को हस्तक्षेप करना ठीक नहीं होता। तो नेहरू जी इसी सिद्धांत पे थे कि जब तक गोवा वाला नहीं चाहेगा, हम, हम कैसे अपना सैनिक भेज के उसको अपने में मिला लें। गोवा क्या चाहता है, गोवा की जनता क्या चाहती है। धीरे धीरे मूवमेंट, स्वतंत्रता की लड़ाई चलती रही, गोवा लिबरेशन के लिए लोग लड़ते रहे। मधु लिमये साहब थे, राम, राम मनोहर लोहिया भी, सब लोग लगे रहे। और फिर नेहरू जी ने अपने सेना भेजी, क्योंकि उससे पहले वहाँ मछुआरों के ऊपर गोली चली थी, जिससे बहुत आक्रोश हो गया, जन आक्रोश। तो लगा नेहरू जी को कि ये राइट टाइम है, अब पुर्तगालियों को जाना चाहिए। और उन्होंने सेना भेजी और मात्र 36 घंटे के अंदर अंदर गोवा वालों ने, पुर्तगालियों ने सरेंडर कर दिया और गोवा भारत का अभिन्न अंग बन गया। गोवा की समृद्ध संस्कृति, गोवा के अच्छे लोग और गोवा की खेतीबाड़ी हर मसालों से भरपूर, खूबसूरत मौसम एंड और बहुत ही खूबसूरत समुद्री बीच, वाइट सैंड से भरा हुआ, ब्लू वाटर, ये सब टूरिस्ट के लिए बहुत ही आकर्षक जगह है और पूरे विश्व से लोग गोवा में घूमने के लिए आते हैं, भारत के लोग भी जाते हैं। और वहाँ का सबसे मुख्य जो आय का स्रोत है वो पर्यटन है। उसके बाद एग्रीकल्चर है, जिसमें मसाले हैं और सी प्रोडक्ट में सी फूड और सब कुछ है। गोवा बहुत आगे बढ़ रहा है और गोवा के लोग शांति प्रिय हैं, टूरिस्ट का बहुत आदर करते हैं, सम्मान के साथ अपने राज्य में आने देते हैं और उनके साथ कोई भेदभाव नहीं करते हैं। अतिथि देवो भव का मूल मंत्र है और गोवा वासियों इसी के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
गोवा के लोगों को गोवा की स्वतंत्रता दिवस पर बहुत बहुत बधाई। गोवा की मुक्ति दिवस पर बहुत बहुत बधाई। आज goa_liberation_day के दिन गोवा वासियों को मुबारकबाद देते हुए मुझे यही कहना है कि आप सब काफ़ी समझदार हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। आपको क्या करना है आप जानते हैं। गोवा के हितों की रक्षा कौन करेगा आप जानते हैं। गोवा को फिर से गुलाम मत होने देना, हमारे गोवा को बचाए रखना। जय हिंद, जय भारत, जय गोवा।